हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब कुशल मंगल होंगे। आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही स्पेशल नमक, Kala Namak. ये बहुत सारी चीज़ों में डलता है, जैसे कि dahi bhalla हो गए, नॉर्मल दही भी अगर आप खाते हैं, अगर इसे डाल लें तो टेस्ट दोगुना हो जाता है। imli ki chutney जिसकी रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की थी, उसमें भी मैंने ये नमक डाला था। ये रेसिपी जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही इजी है और बरसों से आजमाई हुई है। किसी भी डिश में अगर आप नॉर्मल नमक की जगह ये वाला नमक यूज़ करेंगे तो उस डिश का टेस्ट बेहतर हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। तो चलिए देखते हैं इसको बनाने के लिए हमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए। इसे बनाने के लिए आपको चाहिए Kala Namak 200 ग्राम, जो आपको मार्केट से ईज़िली मिल जाएगा। सफ़ेद नमक एक किलो, kali mirch सिर्फ 50 ग्राम। ये सारी चीज़ें हमारे घर पे भी होती हैं और नहीं है तो आपको मार्केट से आसानी से मिल जाएंगी। अब एक प्लास्टिक कंटेनर लेंगे जिसकी कैपेसिटी 1.5 केजी या उससे ज़्यादा हो। अब इसमें ऐड करेंगे सफ़ेद नमक। ध्यान रखिए जो आप कंटेनर लेंगे वो बिल्कुल भी गीला नहीं होना चाहिए, क्योंकि मॉइस्चर कंटेंट से नमक ख़राब हो जाएगा। अब डाल देंगे Kala Namak. ध्यान रहे जो भी नमक हम इसमें ऐड करें उसकी क्वालिटी बहुत फ़ाइन होनी चाहिए, मतलब नमक में गांठें नहीं होनी चाहिए। अगर गांठें हैं तो एक बारी मिक्सी में पीस लीजिए काले नमक को। अब ऐड कर देंगे kali mirch. इस जार में आप देख सकते हैं तीनों लेयर बहुत ही बढ़िया लग रही हैं, सफ़ेद नमक, Kala Namak और kali mirch की। अब एक आखिरी काम रह गया है पर वो बहुत इम्पॉर्टेंट है। कंटेनर बंद कर लेंगे और नमक को अच्छे से हिलाना है हमें, ताकि तीनों चीज़ें एक साथ मिल जाएं। शेक करेंगे बहुत अच्छे से। तो तैयार है Kala Namak. अब मैं आपको ज़रा सा नमक हाथ में लेके दिखाती हूँ, जिससे कि आपको पता लग जाए कितना आपको शेक करना है ताकि ये नमक मिक्स हो जाए। इसमें पता नहीं लग रहा है कि हमने सफ़ेद नमक भी डाला है। तो बहुत अच्छे से मिल गए हैं ये तीनों इंग्रेडिएंट्स। अपनाइए ये नमक बनाने का तरीका और बताइएगा ज़रूर कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी। भूलिएगा मत लाइक शेयर करना और आगे आने वाली बाकी सारी Recipes की नोटिफिकेशन के लिए सब्सक्राइब करें और साथ के साथ बेल बटन प्रेस करें। Thank you.